हेलो फ्रेंड्स हेलो गाइस जैसा के पहले वीडियो में हमने देखा है के बैटरी का कनेक्टर कैसे निकालते है अब इस वीडियो में हम देखेंगे दोस्तों के बैटरी का कनेक्टर कैसे बीटाते है तो बैटरी का कनेक्टर बीटाना भी सेम वैसा ही प्रोसेस है दोस्तों तो यह हमने इसको देखिए यह हमने कापास की स्टिक से इसको भी जगा पर जासे हमने कनेक्टर निकाला था उसको मथमा क्लिन कर लेते हैं कि इसके हम अच्छे से कवी रड़ीन कर लेते हैंशल curry तो हमें बिठाते टाign कोई इլादों करिया है और जैसे कि दोस्तों हमने पहले कह형ित आधा जिब भी कोई connectण निकाले तो प्लास्टिक की चीज रहा जैसे क्यानों प्लास्टिक और इस देखने जयसे कि इसको कवर आँव चीज की है जो धियरेक। कवर करना बहुत जरूरी है जैसे हम यह connector निकाल लेकर आया है तो हम यह connector जासे हम ओलर वाला connector निकाले थे वहां पर हम यह connector लगा देंगे किजिर्फियर हुआ है अब देखिए दोस्तों हमने पहले जब जब वह निकाला था दोस्तों खनेकर तो हमने मेकैनिक वाला पेज्ट यूज υश किया तो हम इंगाने क्नेकटर वापस बिटाना है।्त हम उसके लिए दूसरा वाला पेश्ट यूजू करें गया हमारे पास में dużo lieमेक्ष के यह हमने लगा दिया है अब हमारी होटरगन को हम चालू कर लेते हैं हमने हमारी होटरगन को चालू कर लिया है यह देखिए दोस्तो यह हमने होटरगन को हीट किया है तो पेस्ट जो है हमारा पिगल चुका है अब ये connector को हम ऐसे उटा कर वोई जगा पर बराबबर point to point हम रख देंगे उसको और दोस्तों याद रहे जैसे हमने connector को निकाला था हमने आपको कहा था पहली वाली वीडियो में कि उसको हमें एक जगा पर ही नहीं रखना है hotter gun को अगर हम एक जगा पर अगर रखेंगे तो हमारा collector है वो जल जाएंगा प्लास्टिक का आता है वो जल जाएंगा तो हमें hotter gun को हिलाते रहना है हमें hotter gun को हिलाते रहना है और अगर हम एक जगा पर अगर रखेंगे तो हमारा connector वेस्ट हो जाएंगा और खराब हो जाएंगा, वो हमारे यूज में नहीं आएंगा तो हमें होटर गन को ऐसे हिलाते रहना है, फिर हमारा कनेक्टर आसानी से बैठ जाएंगा यह देखिए दोस्तों हमने कनेक्टर को बिटा दिया है अभी अभी हम आपको इसको थोड़ा हिला कर बताते हैं वो बैटा है या नहीं बैटा है सही तरीके से देखिए दोस्तों हमारा कनेक्टर आसानी से और फिस पॉइंट टो पॉइंट बैठ चुका है तो इसी तरीकी से आप इसको बिटा सकते हैं तो हमारी इस चैनल को लाइक और सबस्क्राइब जरूर करें